Hello everyone, this is Rajiv here and इस वीडियो में हम लोग प्रोग्राम करने वाले हैं, दो प्रोग्राम करने वाले हैं। पहला program to print all the factors of the given number, यानी यूजर एक नंबर एंटर करेगा और उस नंबर के सारे factors को हमें प्रिंट कर देना है। अगर मैं एग्जांपल दूं तो सपोज अगर यूज़र ने इनपुट दिया 8 तो हमारा आउटपुट आएगा 8 के सारे factors. तो 8 के factors कौन कौन से हैं? 1, 2, 4 एंड 8। ये हमारा पहला एग्जाम्पल हो गया। उसी तरह मैं एक और एग्जाम्पल लेता हूँ। सपोज यूज़र ने एंटर कर दिया 15 तो आउटपुट क्या आएगा? 15 के factors कौन कौन से होंगे? 1, then 3, then 5 and then fifteen, right. तो ये हमारा प्रोग्राम है। यूज़र एक नंबर एंटर करेगा और उस नंबर के सारे factors को हमें प्रिंट कर देना है। उसके बाद सेकंड प्रोग्राम हम करेंगे, write a program to check prime number, right. एक क्वेश्चन गलत हो गया, मैं इसको चेंज कर देता हूँ। सेकंड प्रोग्राम होगा write a program to check prime number, prime number, okay. Prime number क्या होता है? ऐसे नंबर जिसके सिर्फ दो factors हों, उन्हें हम क्या बोलते हैं? Prime number. सो हम पहला प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं, write a program to print all the factors of given number. So यहाँ पे यूजर एक नंबर एंटर करेगा और उस नंबर के सारे factors को हमें प्रिंट कर देना है, ओके। वो दोनों, ओके, ये दोनों लाइन कमेंट में है तो इसको तुम इग्नोर करना कि मैंने प्रोग्राम में क्वेश्चन कैसे लिखा है, उससे परेशान मत होना, इसको हटा भी दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये कमेंट में है, फाइन। सो हम पहला प्रोग्राम करते हैं, program to print all the factors of the given number. So यहाँ पे हमें एक नंबर इनपुट लेना है, तो अगर तुम्हें यूज़र इनपुट लेने नहीं आता तो इसके पहले की सीरीज़ के जितने वीडियोस हैं जाके देख सकते हो, उसमें मैंने यूज़र इनपुट के भी वीडियोस सारे डाले हुए हैं। आ, ये देखो यहाँ पे सारे बिल्कुल बेसिक से, जो तुम्हारे बोर्ड्स का कोर्स है बिल्कुल बेसिक, मतलब java में तुम्हें कुछ भी नहीं आता फिर भी वहाँ से जीरो से लेके मैं पूरा एक कोर्स एक सीक्वेंस में कवर कर रहा हूँ एक लाइन से। सो तुम्हें कहीं कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें यहाँ पे समझ में आएंगी, राइट। सो स्टार्ट करते हैं। सो, हमें इनपुट लेना है तो इंपोर्ट वाली लाइन लिखनी होगी, फिर स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाना होगा। एक नंबर इनपुट लेना है तो हम एक वेरिएबल ले लेते हैं, राइट। वेरिएबल हम ले लेते हैं I N T N, जिसमें हम नंबर इनपुट लेंगे, फाइन। अब एक मैसेज प्रिंट कर देते हैं, so system dot out dot print L N और मैसेज देते हैं हम enter the number, enter the number. अब हम नंबर इनपुट लेते हैं, तो इनपुट कैसे लेंगे हम? सो इनपुट लेने के लिए हम यूज़ करेंगे n assign with S C dot next int. User input नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लीज़ जाके देख लेना यूज़र इनपुट वाला वीडियो, ठीक है।
फाइन। अब हमें क्या करना है, यूजर एन में जो भी नंबर एंटर किया उस नंबर के सारे फैक्टर्स को प्रिंट कर देना है। सपोज यूजर ने 8 एंटर कर दिया तो 8 के सारे फैक्टर्स को प्रिंट करना है। तो कैसे करोगे? अब देखो, जब भी तुम कोई प्रोग्राम करते हो ना, सो तुम्हें सोचना पड़ेगा कि किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम को तुम सॉल्व कैसे करोगे। अगर मैं यहाँ पे पूरा कोड लिख दूं और तुम उसको अपने कॉपी में लिख लोगे और जाके एग्जाम में याद करके लिख लोगे, ऐसे प्रोग्रामिंग नहीं होती है। मैं तुम्हें बद-, मैं अगर तुम्हें कोई प्रोग्राम एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो बेसिकली मैं तुम्हें सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि तुम खुद से किसी प्रॉब्लम को, किसी प्रोग्राम को कैसे करोगे। सो, सबसे पहले जब हमारे पास कोई प्रोग्राम आता है ना, तो सबसे पहले तुम कॉपी पेन उठाओ और देखो कि इस प्रॉब्लम को तुम कैसे सॉल्व करोगे। प्रोग्राम छोड़ दो, प्रोग्राम में बाद में इंप्लीमेंट करना। सो, मान लो मैंने तुम्हें एक नंबर दे दिया 8 और मैंने बता, बोला कि 8 के कितने फैक्टर्स हैं बताओ, कौन-कौन फैक्टर्स हैं बताओ। तो तुम तुरंत बोलोगे 1 2 4 8। ये तो तुमने इसलिए बोल दिया कि क्लास 9 10th में पहुंच गए हो, बचपन से पढ़ रहे हो, बट सपोज क्लास 2 के स्टूडेंट को बोलूं तो वो कैसे बताएगा? वो पहले 8 में डिवाइड करेगा 1 से, देखेगा कि 8 में 1 से डिवाइड करने पे रिमाइंडर 0 आ रहा है क्या। अगर रिमाइंडर 0 आ गया, 8 मॉड 1 करेंगे हम, मॉड पता है ना रिमाइंडर देता है, तो अगर 8 में 1 से मॉड लेते हैं 0 के बराबर आ गया तो मतलब 1 क्या है, 8 का फैक्टर है। फिर 8 में किससे डिवाइड करेगा वो, 2 से। अगेन अगर मॉड का मतलब नहीं पता तो इससे ठीक पहले वाला वीडियो जाके देख लो, मॉड रिमाइंडर देता है। जैसे 5 मॉड 3 लिखा हुआ है तो कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, यानी 5 में 3 से डिवाइड होगा, 3 1 जा 3, रिमाइंडर कितना आया 2 ना, तो 5 मॉड 3 2 होगा। उसी तरह अगर 10 मॉड 4 लिखा हुआ है तो 10 मॉड 4 कितना होगा, 10 में 4 से डिवाइड होगा, 4 2 जा 8, रिमाइंडर कितना आया 2 ना, तो यहाँ भी 2 होगा, तो मॉड हमें रिमाइंडर देता है। ओके, सो 8 में 2 से मॉड लोगे, अगर ये भी रिमाइंडर 0 आ गया तो यानी 2 भी फैक्टर है। फिर 8 में किससे मॉड लोगे, 3 से मॉड लोगे। अगर यहाँ पे देखो 8 में 3 से मॉड लोगे रिमाइंडर कितना आएगा, 1 आए, 2 आएगा, यानी 3 फैक्टर नहीं है, राइट, क्योंकि ये 0 के बराबर नहीं आया। उसी तरह फिर 8 में मॉड किससे लोगे, 4 से, 0 के बराबर आएगा, हाँ आएगा, यानी 4 भी फैक्टर है। फिर 8 में मॉड किससे लेके चेक करोगे, वो क्लास 2 का बच्चा जो है कैसे चेक करेगा, फिर 5 से डिवाइड करेगा तो रिमाइंडर 0 आएगा क्या, वो ऐसे करेगा, 8 में 5 से डिवाइड करेगा, सो 5 1 जब 5, रिमाइंडर 3, तो बोलेगा नहीं 5 फैक्टर नहीं है। फिर 8 में मॉड किससे लेगा, 6 से लेगा। फिर 8 में मॉड किससे लेगा, 7 से। फिर 8 में मॉड किससे लेगा, 8 से, तो 8 से भी डिवाइड करने पे 0 आ जाएगा, यानी 8 भी फैक्टर है। तो यहाँ पे देखो 1 से डिवाइड करने पे 0 आया, 2 से डिवाइड करने पे 0 आया, 4 से करने पे आया, 8 से करने पे आया, यानी ये चारों फैक्टर है। तो यूजर जो भी नंबर एंटर करेगा, अगर यूजर ने 8 एंटर किया तो हमें 8 में 1 से लेके 8 तक हर नंबर से बारी बारी डिवाइड करके चेक करना होगा कि किस किस नंबर से 8 डिवाइड हो जा रहा है। सपोज अगर यूजर ने, आ, मान लो, just give me a minute, सो, मान लो अगर यूजर ने एंटर कर दिया 12, यूजर ने 12 एंटर किया, तो तुम 1 से लेके 12 तक हर नंबर से बारी बारी तुम 12 में डिवाइड करके चेक करोगे कि किससे किससे डिवाइड करने पर रिमाइंडर जीरो आ रहा है। वो सारे नंबर्स क्या हो जाएंगे, 12 के फैक्टर्स हो जाएंगे। तो उसी तरह अगर कोई तुम्हें बोल दे कि n के फैक्टर, n का फैक्टर निकालना है एक जनरल सेंस में, तो तुम क्या करोगे, 1 से लेके n तक हर नंबर से बारी बारी n में डिवाइड करके चेक करोगे कि किस किस नंबर से डिवाइड हो रहा है, राइट। सो अब तुम्हें यहां पे क्या करना है कि अगर तुम्हें 1 से n तक हर नंबर से डिवाइड करना है, यानी अगर यूजर ने 8 एंटर किया तो 1 से लेके 8 तक हर नंबर से बारी बारी 8 में डिवाइड करना है। तो सबसे पहले तो तुम्हें प्रोग्राम में 1 से 8 तक सारे नंबर एक्सेस करना पड़ेगा ना, वो कैसे करोगे? तो उसके लिए तुम लूप चलाओगे। लूप कहां से कहां तक चलेगा, 1 से 8 तक। बट प्रोग्राम में जरूरी तो नहीं है ना कि यूजर 8 ही एंटर करेगा, यूजर तो एन में कुछ भी एंटर कर सकता है। तो लूप हम कहां से कहां तक चलाएंगे, 1 से एन तक। आई होप क्लियर हो गया होगा। सो, यहां पे हम लिखेंगे एक फॉर लूप चलाएंगे, फॉर, और यहां पे हम दे देंगे I N T I one से स्टार्ट करेंगे हम, क्योंकि सबसे पहले 1 से डिवाइड करेंगे। अगर लूप नहीं पता तो जाके लूप वाला वीडियो देख लो फॉर लूप का। Then I less than equals to कहां तक जाएंगे, एन तक, एंड then उसके बाद हम क्या देंगे, आई प्लस प्लस, आई के वैल्यू को हर बार एक हम बढ़ाएंगे। So I plus plus and उसके बाद फॉर के अंदर आ गए। अब देखो यहाँ फॉर में क्या होगा, जब हम फर्स्ट टाइम फॉर के अंदर आएंगे तो आई की वैल्यू कितनी होगी, 1 होगी। मान लो यूजर ने एन में एंटर कर दिया 8, तो फर्स्ट टाइम फॉर के अंदर आएंगे तो आई की वैल्यू कितनी होगी, 1, then 2, then 3, then 4, then 5, फिर कहां तक जाएगा, 8 तक। अगर मान लो एन में यूजर ने एंटर कर दिया 10, तो फिर फॉर के अंदर फर्स्ट टाइम आई की वैल्यू कितनी होगी, 1, फिर 2, फिर 3, कहां तक जाएगा, 10 तक। तो यूजर एन में जो भी नंबर एंटर करेगा आई की वैल्यू 1 से उस नंबर तक जाएगी, राइट। तो हमने इस तरीके से क्या किया, हर नंबर को बारी बारी एक्सेस कर लिया। अब हमें एन में जो नंबर है उसमें डिवाइड करना है, तो हम लिखेंगे इफ हमारा एन में जो नंबर है अगर उसमें हम मॉड लेते हैं, मॉड क्या आता है, रिमाइंडर। किससे मॉड लेंगे, आई से, क्योंकि आई की वैल्यू चेंज हो रही है, पहले 1 फिर 2 फिर 3 फिर 4। और अगर ये वैल्यू किसके बराबर आ गई, 0 के बराबर, यानी अगर एन मॉड आई 0 है, अगर ये वैल्यू एन मॉड आई 0 आ गई तो 0 के बराबर हो गई, यानी उस समय जो आई में वैल्यू है वो एन का फैक्टर है। तो इफ के अंदर हम क्या करेंगे, प्रिंट कर देंगे हम system dot out dot system dot out dot print L N, और यहां पे हमें वेरिएबल की वैल्यू प्रिंट करनी है तो सिंपल आई, डबल कोटेशन में नहीं लिखेंगे क्योंकि आई की वैल्यू प्रिंट करनी है। हो गया प्रोग्राम हमारा, बस सिंपल यही प्रोग्राम है।
अब देखो क्या होगा, मान लो यहाँ पे यूजर ने एन में एंटर कर दिया, मैं कोई छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ जैसे सिक्स, ये मैं कमेंट में लिख रहा हूँ बगल में सिक्स, तो इससे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। सो मैंने लिख दिया यहाँ सिक्स, तो अब कंप्यूटर फॉर में आएगा तो यहाँ पे क्या होगा, देखो आई की वैल्यू सबसे पहले इनिशियलाइजेशन एग्जीक्यूट होगा, तो आई में वन, इनिशियलाइजेशन के बाद कंप्यूटर कंडीशन पे जाएगा, तो i less than equal to n, i में वन है, एन में सिक्स है, तो वन एन से छोटा है, कंडीशन ट्रू, कंप्यूटर फॉर के अंदर आएगा, फॉर के अंदर आया तो इफ मिला, इफ में कंडीशन चेक करेगा, तो n mod i, n में कितना है सिक्स है ना, आई में कितना है वन है, तो सिक्स मॉड आई कितना होगा, डिवाइड करके देखो, अगर सिक्स में तुम वन से डिवाइड करोगे तो वन सिक्स या सिक्स, रिमाइंडर जीरो आया कि नहीं, यानी इसके बदले कितना आ गया, जीरो आ गया, जो कि जीरो के बराबर है, ये दोनों इक्वल हो गया। तो इफ का कंडीशन क्या हो गया, ट्रू, और इफ का कंडीशन ट्रू होने पे कंप्यूटर कहाँ जाएगा, इफ के अंदर जाएगा, और इफ के अंदर क्या लिखा है, system dot out dot print l n i, तो आई में अभी कितना है, वन है ना, तो प्रिंट कर देगा वन। आई होप क्लियर हो गया इतना। उसके बाद अब कंप्यूटर कहाँ जाएगा, अभी फॉर तो हमारा एग्जीक्यूट हो रहा है ना, इफ से जब बाहर निकलेगा तो अभी फॉर के अंदर ही है, फिर फॉर को कंटिन्यू करेगा, फॉर के अपडेशन पे जाएगा, आई प्लस प्लस, तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी अब, वन के बाद प्लस प्लस वैल्यू को एक बढ़ा देगा, तो आई की वैल्यू हमारी टू हो जाएगी। फिर हमारा सिस्टम कंडीशन चेक करेगा, तो two less than equal to n, two less than equals to n में तो अभी भी सिक्स है, तो फॉर का कंडीशन क्या हो गया, ट्रू हुआ, तो अब कंप्यूटर कहाँ जाएगा, फॉर के अंदर, फॉर के अंदर इफ मिला, तो अब देखो एन मॉड आई, तो एन में कितना है, एन में सिक्स है, आई में कितना है, टू है, तो सिक्स मॉड टू कितना होगा, देखो सिक्स में टू से डिवाइड करो तो टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर कितना है, जीरो ना, यानी कि जो हमारा एन मॉड आई है, एन में अभी सिक्स है, आई में टू है, यानी सिक्स मॉड टू ये भी जीरो हो गया, जो कि जीरो के बराबर है। अगेन इफ का कंडीशन ट्रू, तो कंप्यूटर फिर से इफ के अंदर आएगा और क्या प्रिंट कर देगा, आई। आई में अभी कितना है, टू है ना, तो अगला आउटपुट हमारा क्या आ गया, अगला आउटपुट आ गया हमारा टू अगले लाइन में। फिर इफ से बाहर निकलेगा, फॉर के अपडेशन पे जाएगा, आई प्लस प्लस, तो आई की वैल्यू अब थ्री हो जाएगी। तो अब i less than equal to n, तो आई में थ्री है, एन में तो अभी भी सिक्स है, कंडीशन ट्रू, फिर फॉर के अंदर आया, और जब फॉर के अंदर आया, अब जैसे एक मिनट मैं इसको हटा दूं, सो जब फॉर के अंदर आया तो फॉर के अंदर फिर से क्या मिलेगा, फॉर के अंदर फिर से इफ मिलेगा, राइट। तो अब एन में कितना है, एन में तो अभी भी सिक्स है, एन तो चेंज हो ही नहीं रहा है, बट I में अब कितना है, थ्री, तो सिक्स मॉड थ्री कितना हो गया, जीरो, जो कि जीरो के बराबर है। कंडीशन फिर से इफ का ट्रू, तो इफ के अंदर आएगा system dot out dot print l i, तो आई में अभी कितना है, आई में अभी थ्री है, तो फिर थ्री प्रिंट करेगा, राइट। फिर फॉर के अपडेशन पे जाएगा, यानी कहां पे, आई प्लस प्लस पे, तो आई थ्री था ना आई का वैल्यू, तो अब प्लस प्लस एक और बढ़ा देगा, फोर हो जाएगा, फिर कंडीशन पे आएगा तो four less than equal to n, condition true, फिर फॉर के अंदर आएगा, इफ में जाएगा तो एन मॉड आई, एन में कितना है, एन में सिक्स है अभी भी, बट आई में फोर है, तो सिक्स मॉड फोर कितना होगा, देखो सिक्स में डिवाइड करो तुम फोर से, तो फोर वन जा फोर, रिमाइंडर टू, यानी ये वैल्यू टू हो गई, जो कि जीरो के बराबर नहीं है, तो इफ का कंडीशन फॉल्स, भाई फोर नहीं है सिक्स का फैक्टर, क्योंकि तुम सिक्स में डिवाइड करो फोर से नहीं होगा, तो इफ के अंदर नहीं जाएगा।
क्योंकि इफ का कंडीशन फॉल्स हो गया। इफ के बाद तो फिर फॉर को कंटिन्यू करेगा वापस, तो कहां जाएगा, आई प्लस प्लस पे। सो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी अब, अब आई की वैल्यू हो जाएगी फाइव। फिर कंडीशन चेक करेगा तो five less than equal to n, n में कितना है सिक्स है, कंडीशन ट्रू, फिर अंदर आएगा। फिर यहाँ पे एन मॉड आई, एन में कितना है फाइव है ना, सॉरी एन में सिक्स है, आई में कितना है फाइव, तो सिक्स मॉड फाइव कितना होगा भाई, सिक्स में तुम फाइव से डिवाइड करके देखो रिमाइंडर वन आएगा, जीरो के बराबर है नहीं है, कंडीशन फिर से क्या हो गया फॉल्स। फिर से इफ के अंदर आए, सॉरी फॉल्स हो गया ना, तो इफ के अंदर नहीं आएगा, ये जो system dot out dot print l वाली लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी। फिर कहाँ जाएगा, फॉर के अपडेशन पे फिर जाएगा। भाई जो भी फॉर के अंदर लिखा है उसको एग्जीक्यूट करने के बाद फॉर के अपडेशन पे जाता है, तो आई की वैल्यू सिक्स, कंडीशन चेक करेगा six less than equal to six, तो आई में भी सिक्स है एन में भी सिक्स है, कंडीशन ट्रू क्योंकि बराबर तो है, लेस नहीं इक्वल तो है ना। फिर इफ में आएगा तो एन मॉड आई, अब एन में भी सिक्स है आई में भी सिक्स है, तो सिक्स मॉड सिक्स, सिक्स में डिवाइड करो सिक्स है, रिमाइंडर जीरो आएगा, जीरो जीरो के बराबर हो गया, कंडीशन ट्रू, इफ के अंदर आएगा system dot out dot print l n i, यानी अब क्या प्रिंट कर देगा अगला, सिक्स प्रिंट कर देगा। फिर आई प्लस प्लस, तो आई की वैल्यू अब कितनी हो जाएगी सेवन, और ये जो कंडीशन है i less than equal to n, तो आई में सेवन है less than equal to six, n में अभी भी सिक्स है, तो सेवन ना सिक्स से छोटा है ना बराबर है, तो क्या होगा हमारा फॉर का कंडीशन फॉल्स हो गया, हमारा कंप्यूटर सीधे फॉर के बाहर आ जाएगा, प्रोग्राम खत्म। सो आई होप क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से हम नंबर ऑफ फैक्टर्स को प्रिंट करने का प्रोग्राम लिखेंगे। इस प्रोग्राम को मैं रन करके दिखाता हूं, तो सेव कर लेते हैं पहले, और यहाँ पे क्लियर जो भी है टर्मिनल में लिखा है हटा लेता हूं मैं। फिर java c A B C dot java, then यहाँ पे देते हैं हम Java A B C, right, enter enter number, मैं देता हूँ सिक्स। सो ये देखो one two three one two three six आ गया कि नहीं, राइट। फिर से रन करते हैं। सो, अब मैं देता हूँ टेन, तो टेन के फैक्टर क्या क्या है, वन है, टू है, फाइव है और टेन खुद है। तो देखो वन टू फाइव टेन आ गया ना आउटपुट। सो आई होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट प्रोग्राम है program to check prime number. अब देखो ये प्रोग्राम बेसिकली ये सेम प्रोग्राम है, यही प्रोग्राम में थोड़ा सा हम कुछ और लिखने वाले हैं, एक्स्ट्रा थोड़ा सा चेंज करने वाले हैं। तो Prime Number क्या होता है, ये प्रोग्राम में है कि यूजर एक नंबर एंटर करेगा, तो भाई यहां तक तो सेम प्रोग्राम रहने वाला है। स्कैनर, एक नंबर हमने एन ले लिया, फिर एंटर द नंबर, फिर हमने एन में इनपुट ले लिया, ये इत-, इतना तो सेम रहने वाला है, राइट। और ये फॉर लूप भी रहेगा, बताता हूं मैं अभी। सो, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे यूजर एक नंबर एंटर कर दिया, तो Prime Number क्या होता है तुम बताओ। कोई भी Prime Number को देख लो, उसके दो फैक्टर होते हैं, एक वन होता है और एक वो नंबर खुद होता है। जैसे थ्री Prime Number है, इसके दो फैक्टर हैं, वन और थ्री खुद। कोई भी Prime Number, eleven Prime Number, इसके दो फैक्टर हैं, वन और इलेवन खुद।
राइट। तो कोई भी प्राइम उठा, Prime Number उठा लो, उसके दो factors होते हैं, एक वन और एक वो नंबर खुद। तो हम यहां पे क्या करेंगे, काउंट करेंगे कि यूजर ने जो नंबर एन में एंटर किया है उसके कितने factors हैं। तो काउंट कैसे करेंगे? सो, यहां पे एन के साथ एक और वेरिएबल ले लो। भाई काउंट करोगे तो जो काउंटिंग है उसको कहीं स्टोर करोगे ना, तो एक और वेरिएबल ले लेता हूं काउंट नाम का, तुम चाहो तो सी नाम का ले लो, किसी नाम का, और इसको मैं जीरो से इनिशियलाइज कर ले रहा हूं। क्यों मैंने जीरो से इनिशियलाइज किया अभी बताऊंगा, राइट। और फिर enter the number, user input लेंगे, ये लाइन बिल्कुल सेम रहेगी, next S C dot next I N T. For loop के अंदर ये सिस्टम डॉट प्रिंट एल वाला हटा देते हैं, ये फॉर लूप और इफ सेम रहने वाला है। अब यहां से इस चीज को ध्यान से समझो, देखो ये लूप यूजर एन में जो भी नंबर एंटर करेगा, यूजर ने टेन एंटर कर दिया तो लूप टेन टाइम्स चलेगा, ठीक। और इफ उतनी बार ही ट्रू होगा जितनी बार आई की वैल्यू एन को डिवाइड करेगी। यानी अगर यूजर ने मान लो एन में टेन एंटर कर दिया तो हमारा इफ कितनी बार ट्रू होगा, हमारा इफ ट्रू होगा जब आई की वैल्यू वन होगी तो इफ ट्रू होगा, जब टू होगा तो ट्रू होगा, जब फाइव होगा तो ट्रू होगा, जब टेन होगा तो ट्रू होगा, राइट, यानी चार बार। अब हम क्या करते हैं, इफ के अंदर हम लिख देते हैं काउंट प्लस प्लस। इससे क्या होगा, देखो इफ जितनी बार ट्रू होगा काउंट की वैल्यू उतनी बार इंक्रीज होगी। यानी जब हम फॉर के बाहर आएंगे तो फाइनल जो काउंट की वैल्यू होगी वही नंबर ऑफ factors होगा। तो अगर हमें Prime Number चेक करना है तो पहले हमें काउंट करना पड़ेगा कि यूजर जो नंबर एंटर किया है उसके कितने factors हैं। अगर सिर्फ दो factors हुए तो मतलब वो Prime Number है, और दो फैक्टर से ज्यादा हुए तो Prime Number नहीं है, कंपोजिट नंबर हो गया फिर। तो एक एग्जांपल लेता हूं मैं, जैसे फाइव, ठीक है, मान लो यहां पे एन में यूजर ने फाइव एंटर कर दिया। अब देखो इस चीज को समझो, फाइव क्या मैं सिक्स ले लेता हूं, ठीक है, अगेन मैं सिक्स लेता हूं या फोर लेते हैं, छोटा नंबर है, ठीक। तो कंप्यूटर फॉर में आएगा तो आई में कितना आ गया one, I less than equal to N, थोड़ा सा मैं स्क्रीन बड़ा कर दे रहा हूं, तो I less than equal to N, condition हमारा क्या हो गया, just just give me a second, just one second, okay. So N में फोर आ गया, फिर फॉर में आएगा तो आई में वन, अब I less than equal to N, तो आई में वन है ना, और less than equal to N में कितना है फोर है, तो कंडीशन क्या हो गया, कंडीशन फॉर का ट्रू हो गया, फॉर के अंदर आएगा। जब फॉर के अंदर आया तो फॉर में इफ मिला, तो एन मॉड आई, एन में कितना है फोर, मॉड आई में कितना है वन, तो फोर मॉड वन कितना होगा, फोर में वन से डिवाइड करो, वन फोर जा फोर, रिमाइंडर जीरो। तो यानी जो हमारा एन मॉड आई है, यहां पे जो हमारा एन मॉड आई है, कहां गया एन मॉड आई, एन में कितना है फोर और आई में कितना है वन, ये कितना हो गया जीरो, जो कि जीरो के बराबर है, कंडीशन ट्रू। तो कंप्यूटर कहां आएगा, इफ के अंदर, और काउंट प्लस प्लस, यानी काउंट की वैल्यू को एक इंक्रीज कर देगा। अब देखा काउंट में मैंने जीरो क्यों लिया था, सोचो अगर काउंट में जीरो ना होता तो यहां पे इंक्रीज प्लस प्लस किसको इंक्रीज करता, ब्लैंक वेरिएबल को थोड़े इंक्रीज करता, तो इसीलिए यहां पे एक इनिशियल वैल्यू लेनी जरूरी थी, हमने जीरो लिया था, राइट।
So count plus plus, count की वैल्यू वन हो गई। फिर कंप्यूटर आई प्लस प्लस पे जाएगा बिल्कुल पहले की तरह, तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन सॉरी टू। फिर i less than equal to n, तो आई में कितना है वन और एन में कितना है फोर, तो कंडीशन ट्रू। फिर अंदर आएगा, फिर से इफ में आया, तो अब एन में तो फोर है अभी भी, बट आई में कितना है टू, तो फोर मॉड टू कितना हो गया, अगेन जीरो। इफ का कंडीशन ट्रू, इफ के अंदर आएगा, फिर काउंट प्लस प्लस एग्जीक्यूट होगा, तो काउंट की वैल्यू वन के बाद क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। वन था तो अब इंक्रीज करके टू कर देगा। फिर फॉर के अपडेशन पे जाएगा, so i plus plus, i की वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री। फिर कंडीशन पे गया तो i less than equal to n, i में थ्री है, एन में फोर है, कंडीशन ट्रू। फॉर के अंदर आया, इफ में जाएगा तो एन मॉड आई, एन में कितना है फोर ही है, बट आई में कितना है थ्री है, तो फोर मॉड थ्री कितना होगा, फोर में थ्री से डिवाइड करके देखो रिमाइंडर वन आएगा, जो कि जीरो के बराबर नहीं है। तो इफ का कंडीशन क्या हो गया, फॉल्स। तो कंप्यूटर इफ के अंदर जाएगा नहीं जाएगा, काउंट की वैल्यू इंक्रीज नहीं होगी। देखो जब नंबर आई की वैल्यू नंबर का फैक्टर नहीं है तो इफ ट्रू नहीं हुआ, काउंट इंक्रीज नहीं हुआ। फिर आई प्लस प्लस पे जाएगा तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर, राइट। फिर कंडीशन पे जाएगा तो i less than equal to n, तो आई की वैल्यू फोर है, एन की भी वैल्यू फोर है, तो कंडीशन फॉर का ट्रू, फॉर के अंदर आएगा, इफ में जाएगा तो एन मॉड आई, अब एन में भी फोर है, आई में भी फोर है, तो फोर मॉड फोर जीरो होगा, जो जीरो के बराबर है। इफ का कंडीशन ट्रू, यानी आई की वैल्यू जो फोर है वो फोर का फैक्टर है। इफ के अंदर आएगा, काउंट को फिर इंक्रीज कर देगा, काउंट की वैल्यू थ्री कर देगा। फिर यहां पे आई प्लस प्लस पे जाएगा तो अब आई की वैल्यू कितनी हो गई, फोर थी ना, फाइव हो गई। कंडीशन फॉर का चेक करेगा तो five less than equal to n, I में फाइव है, एन में फोर है, तो भाई आई अब ना एन से छोटा है ना उसके बराबर है, फॉर का कंडीशन फॉल्स, फॉर के बाहर आ गया। सो अब देखो जब हम बाहर आए तो फाइनल काउंट की वैल्यू क्या हुई हमारी, फाइनल काउंट की वैल्यू हुई हमारी थ्री। अब तुम देख लो फोर के कितने फैक्टर्स होते हैं, फोर के तीन फैक्टर्स होते हैं, कौन कौन से, वन, टू और फोर खुद। तो जब जब हम लूप के बाहर आएंगे तो यूजर जो भी नंबर एंटर किया होगा उसके कितने फैक्टर्स हैं, काउंट की वैल्यू उतनी होगी। अगर मान लो यूजर ने एन में टेन एंटर किया है तो काउंट की वैल्यू कितनी होगी, काउंट की वैल्यू हो जाएगी, अब इफ कितनी बार ट्रू होगा, इफ ट्रू होगा वन के लिए, देन टू के लिए, देन फाइव के लिए, देन टेन के लिए, यानी काउंट प्लस प्लस कितनी बार एग्जीक्यूट होगा, चार बार, यानी फाइनल काउंट की वैल्यू फोर होगी, राइट। देखो मैं तुम्हें प्रिंट करके दिखा देता हूं, मैंने फैक्टर्स यहां काउंट कर लिया, अब मैं फैक्टर्स को प्रिंट करके दिखाता हूं फॉर के बाहर। So system dot out dot print l n और नंबर ऑफ फैक्टर्स, तो हालांकि एक तुम्हारा और प्रोग्राम इसमें हो गया to count number of factors, और प्लस मैं यहां देता हूं काउंट, ठीक है। ये थोड़ा गड़बड़ हो गया, मुझे एरो यहां से हटाना हो गया, बैकवर्ड स्लैश। अब इस प्रोग्राम को रन करते हैं हम। So java c A B C dot java, java ABC। तो मैं देता हूं 4, तो 4 के तीन फैक्टर होते हैं ना, देखो number factor equal to 3। फिर रन करता हूं, मैं देता हूं 12, 12 के फैक्टर कितने होंगे, 1 2 3 4 then 6 then 12 खुद, 6 6 फैक्टर होंगे। तो देखो number of factor equal to 6। I hope समझ में आ गया होगा। बट अब हमें मैसेज प्रिंट करना है कि नंबर प्राइम है कि नहीं। तो तुम्हें पता है कि अगर नंबर के सिर्फ दो फैक्टर्स हैं तो Prime Number होगा। तो यहां पे हम मैसेज दे देंगे इफ फॉर के बाहर अब इफ एल्स का यूज करेंगे। मैंने बताया था ना इफ एल्स का यूज कहां करते हैं, जहां पे कंडीशन पे वर्क करना हो। तो यहां पे कंडीशन है कि नहीं कि अगर काउंट की वैल्यू 2 के बराबर है तो Prime Number है और नहीं तो नॉट Prime Number. तो हम लिखेंगे फॉर के बाहर लिखेंगे if count equals to 2, अगर ये ट्रू हुआ तो हम इफ के अंदर क्या प्रिंट कर देंगे, system dot out dot print L N this is prime number, right. और अगर फॉल्स हो गया तो मतलब काउंट की वैल्यू 2 के बराबर नहीं हुई तो, तो Prime Number नहीं है। और जो नंबर प्राइम नहीं होता उसको क्या बोलते हैं, कंपोजिट नंबर। तो तुम एल्स में चाहो तो प्रिंट कर सकते हो दिस इज कंपोजिट नंबर या फिर this is not prime number. So system dot out dot print L N this is not prime number, not prime number. ये हमारा प्रोग्राम हो गया, राइट। सो अगर मान लो अब यूजर ने एन में 10 एंटर किया तो यहाँ पे फैक्टर कितने होंगे 10 के, 4 होंगे, तो काउंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4। फिर इफ में आएगा तो इफ काउंट में कितना है, 4 से निकलने के बाद 4 है, तो 4 2 के बराबर है क्या, नहीं, तो कंडीशन क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा इफ का। तो एल्स में आएगा, क्या प्रिंट कर देगा, this is not prime number, right. अब मान लो यूजर ने एन में 5 एंटर किया, 11 एंटर किया, तो 11 का दो ही फैक्टर होता है, 1 और 11, यानी इफ सिर्फ दो बार ट्रू होगा तो काउंट प्लस प्लस दो बार एग्जीक्यूट होगा तो काउंट की वैल्यू 2 होगी। फिर इफ में आएगा तो count equal to 2, if true हो गया, इफ के अंदर आएगा प्रिंट कर देगा दिस इज Prime Number, और एल्स में नहीं जाएगा, ठीक है। तो रन करके देखते हैं इस प्रोग्राम को, save, so java c abc dot java और फिर java एबीसी। तो मैं देता हूं 5, 5 Prime Number है ना, दो ही फैक्टर होते हैं, दो ही नंबर से डिवाइड होता है 1 और 5 से, देखो दिस इज Prime Number. फिर java एबीसी, अब 8 देता हूं, 8 Prime Number है क्या, नहीं, क्योंकि 8 के कितने फैक्टर्स होंगे, 1 होगा, 2 होगा, 4 होगा, 8 खुद होगा, 4 फैक्टर। तो देखो this is not prime number. So I hope clear हो गया होगा। और इसमें अब एक चीज ये है कि अगर यूजर ने मान लो 0 एंटर कर दिया तो 0 तो ना प्राइम होता है ना कंपोजिट होता है। तो अगर यूजर ने 0 एंटर कर दिया तो हमारा प्रोग्राम में क्या होना चाहिए, अगर यूजर ने 0 एंटर किया तो, सो बेसिकली तुम्हारा Prime Number का प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है, अब तुम्हें इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। बट एक सिचुएशन और है कि अगर यूजर ने जीरो एंटर कर दिया तब क्या, क्योंकि जीरो तो ना Prime Number उसको बोल सकते हो ना नॉट Prime Number बोल सकते हो, वो दोनों में ही नहीं आता, वो सिर्फ जीरो है। अगर यूजर ने जीरो एंटर किया, हम हमने जब ये प्रोग्राम किया तो हमने ये एज्यूम करके किया कि यूजर जीरो एंटर नहीं करेगा, और मैक्सिमम तुम्हारे स्कूल्स में नाइन टेंथ में यही प्रोग्राम टीचर्स भी कराते हैं। बट चलो ये भी सिचुएशन हम देख लेते हैं कि यूजर ने जीरो एंटर किया तो क्या होगा। तो बहुत सिंपल है, हमने user input यहाँ पे लिया है ना, सिंपल इसके बाद एक हम मैसेज दे दे, एक इफ लगा देंगे फॉर के पहले कि इफ अगर एन जीरो के बराबर है, एन इक्वल, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, अगर जीरो के बराबर हुआ तो इफ के अंदर हम मैसेज दे देंगे system dot out dot print L N this is zero. और ये मैसेज प्रिंट करने के बाद हम चाहते हैं कि यूजर नीचे का जो भी कोड है उसको एग्जीक्यूट ना करे, क्योंकि अब मतलब ही नहीं है जीरो एंटर किया तो। तो क्या करेंगे, इफ के अंदर इस लाइन के नीचे सिस्टम डॉट एग्जिट, और एग्जिट में कितना पास कर देंगे, जीरो। सिस्टम डॉट एग्जिट क्या करता है, प्रोग्राम को यहीं पे टर्मिनेट कर देगा, इसके आगे कुछ एग्जीक्यूट होने ही नहीं देगा। मतलब कंप्यूटर को बोलेगा बस भाई खत्म करो प्रोग्राम यहीं पे, नीचे जो भी लिखा उसको एग्जीक्यूट नहीं करना है। आया समझ में? तो देखो रन करते हैं प्रोग्राम को। So java c A B C dot java, java A B C. अब एंटर द नंबर, मैं फाइव एंटर करता हूँ, Prime Number नहीं है ना, तो देखो this is Prime Number, sorry Prime Number था, दिस इज Prime Number. तो हमने फाइव एंटर किया जब एन में, तो क्या हुआ, इफ का एक कंडीशन फॉल्स हो गया, क्योंकि एन जीरो के बराबर तो है नहीं, तो इफ के अंदर नहीं गया, तो फिर हमारा नीचे फॉर एग्जीक्यूट हुआ, नंबर ऑफ फैक्टर काउंट हुआ, जो काउंट में टू आया होगा, जो टू के बराबर था, तो इफ के अंदर गया, प्रिंट कर दिया this is Prime Number. But, uh, चलो मैं एंटर करता हूँ अब जीरो, देखो दिस इज जीरो और कुछ नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि एन में हमने जीरो जब एंटर किया तो इफ क्या हो गया, ट्रू हो गया, एन जीरो के बराबर हो गया, इफ के अंदर आया, मैसेज प्रिंट कर दिया दिस इज जीरो, और सिस्टम डॉट एग्जिट क्या किया, प्रोग्राम को टर्मिनेट कर दिया, आगे कुछ एग्जीक्यूट होने नहीं दिया। सेम जो पिछला प्रोग्राम था to print all the factors of the given number, उसमें भी ये कर सकते हो, फॉर के पहले सेम इफ इफ लगा सकते हो ताकि यूजर जीरो एंटर करे तो प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाए, दिस इज जीरो प्रिंट करके। सो आई होप क्लियर हो गया होगा कि बेसिकली यहाँ पे हमने दो नहीं तीन प्रोग्राम देख लिया। पहला program to print all the factors of the given number, दूसरा program to count number of factors of the given number, मतलब यूजर एक नंबर एंटर किया, बताओ इसके कितने फैक्टर्स हैं। जैसे यूजर ने एट एंटर किया तो आउटपुट आना चाहिए फोर, क्योंकि एट के फोर फैक्टर्स हैं। और तीसरा प्रोग्राम हमने देखा Prime Number चेक करने का, right. So thank you for watching this video. Video को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं इस सीरीज के अगले वीडियो में।